नमस्कार, मैं Ankur Verma, lecturer computer science, government polytechnic college Jalore से आप सभी का इस वीडियो में हार्दिक स्वागत करता हूं। तो आज का हमारा टॉपिक है VLSM। VLSM यानी कि वेरिएबल लेंथ सबनेट मास्क। तो आज का डिस्कशन स्टार्ट करने से पहले आइए ज़रा देख लेते हैं कि आज हम किन किन सब टॉपिक्स पर चर्चा करेंगे। तो जैसा कि हमने पिछले लेक्चर्स में पढ़ा था कि सबनेटिंग के अंदर हमें इनिशियली एक बड़ा नेटवर्क प्रोवाइडेड होता है। तो जैसा कि हमने अभी तक सबनेटिंग के बारे में पढ़ा है कि हम एक बड़े नेटवर्क से चाहें तो दो या फिर चार या फिर एन नंबर ऑफ सबनेट्स बना सकते हैं, लेकिन जो फिक्स्ड लेंथ सबनेटिंग अभी तक हमने पढ़ी है या उसे FLSM भी बोलते हैं, उसके अंदर सबसे बड़ा कंस्टेंट ये था कि हम जितने भी सबनेट्स बनाते हैं उनके अंदर नंबर ऑफ होस्ट की जो साइज़ है, यानी कि नंबर ऑफ होस्ट पर सबनेट जो प्रेजेंट होते हैं वो सारे सबनेट्स में सेम रहते हैं। ये एक बहुत बड़ा इशू है क्योंकि एक कंपनी के अंदर जैसे सपोज़ कीजिए चार डिपार्टमेंट्स हैं और चारों डिपार्टमेंट में जो नंबर ऑफ होस्ट की रिक्वायरमेंट है वो अलग-अलग है, किसी में कम है किसी में ज़्यादा है। लेकिन अभी तक जो हमने सबनेटिंग पढ़ी उस टेक्निक से अगर सबनेट बनाते हैं तो नंबर ऑफ होस्ट का वेस्टेज ज़्यादा होता है, क्योंकि हम इतने सबनेट्स बनाते हैं कि कभी-कभी उस डिपार्टमेंट को उस सबनेट के अंदर नंबर ऑफ होस्ट की रिक्वायरमेंट होती ही नहीं है। तो इस परेशानी को दूर करने के लिए हम वेरिएबल लेंथ सबनेट मास्क यानी कि VLSM technique का इस्तेमाल करते हैं। इसके अंदर हम देख सकते हैं कि इनिशियली हमें एक लार्ज नेटवर्क दे रखा है। अब हम चाहें तो इस लार्ज नेटवर्क के दो सबनेट्स बना सकते हैं जो कि इक्वल साइजेस के भी हो सकते हैं। तो जैसा कि हम डायग्राम में देख सकते हैं कि VLSM के अंदर हमने जो तीन सबनेट्स बनाए हैं उसमें सबनेट वन सबसे बड़ा है। इसके अंदर जो मान लीजिए अगर पूरे नेटवर्क की जो कैपेसिटी थी वो 256 होस्ट की थी, तो सबनेट वन के अंदर अगर हम डायग्राम से देखें तो 128 होस्ट अवेलेबल होंगे। सबनेट टू और थ्री के अंदर 64 64 होस्ट अवेलेबल होंगे। ये एक बहुत ही अच्छी टेक्निक है जिसके अंदर हम कम से कम आईपी का वेस्टेज करते हैं और ये रियल लाइफ के प्रॉब्लम्स को भी सॉल्व करता है, क्योंकि कंपनी में एक ऐसा वैलिड सिनेरियो आ सकता है जहाँ पे हमारे पास एक आईपी एड्रेस है और हमें उसकी सबनेटिंग भी करनी है, लेकिन एक डिपार्टमेंट है जिसकी आईपी की रिक्वायरमेंट्स बहुत ज़्यादा है और दूसरे जो डिपार्टमेंट्स हैं उनकी साइज़ रिलेटिवली स्मॉल है और उन्हें नंबर ऑफ होस्ट थोड़े कम चाहिए। तो उस केस में ये टेक्निक बहुत ही कारगर साबित होती है। तो अभी तक हमने VLSM की ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन देखी है कि कैसे एक बड़े नेटवर्क को हम डीकम्पोज करते हैं। तो आइए अब नेक्स्ट सेक्शन में इसकी डिटेल्स के बारे में बात करते हैं। What is VLSM?
स्लाइड नाइन। तो VLSM का फुल फॉर्म होता है वेरिएबल लेंथ सबनेट मास्क, यानी कि हम जब भी सबनेटिंग करेंगे तो जो सबनेट मास्क की जो लेंथ होगी वो अलग अलग सबनेट्स के लिए अलग अलग होगी, यानी कि सेम नहीं होगी। पिछले केसेस में हमने देखा था कि जब हम सबनेट के लिए बिट्स बोरो करते थे उसमें जो सबनेट मास्क होता था वो सारे सबनेट्स के लिए सेम ही होता था, लेकिन इस केस में ऐसा नहीं होगा। हर एक अलग अलग सबनेट्स के लिए हमें एक पर्टिकुलर सबनेट मास्क डिफाइन करना पड़ेगा जो ये बताएगा कि इस सबनेट के अंदर नंबर ऑफ होस्ट के लिए कितने बिट्स अवेलेबल है और नेटवर्क पोर्शन में कितने बिट्स अवेलेबल है। तो जैसा कि हमने अभी बात की थी, पॉइंट नंबर टू भी वही बोल रहा है कि इस सबनेट डिज़ाइन के अंदर हम लोग सेम नेटवर्क के अंदर जो भी सबनेट्स बनाते हैं उनके लिए डिफरेंट डिफरेंट सबनेट्स मास्क को यूज़ करते हैं, फिर चाहे वो सेम क्लास की आईपी एड्रेस के क्यों नहीं हो। VLSM इसलिए ज़रूरी है क्योंकि ये किसी भी सबनेट की यूजेबिलिटी को इंक्रीज़ करता है, क्योंकि हमारे पास बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल होते हैं कि गिवन नेटवर्क के हम कितने साइज़ के सबनेट मास्क को बनाएं और उनकी सारे सबनेट्स की जो मास्क की साइज़ है वो वेरिएबल हो सकती है। इस वजह से जो पर्टिकुलर डिपार्टमेंट या एक पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन की नीड होती है उसके अकॉर्डिंग अपनी फ्लेक्सिबिलिटी को देखते हुए वो उसे सबनेट कर सकता है। कॉमनली हम लोग VLSM को सबनेटिंग द सबनेट्स भी बोलते हैं, यानी कि हमने एक सबनेट बना दिया, जैसे कि हमने पिछले एग्जांपल में देखा था कि एक बड़े नेटवर्क का हमने पहले तो एक 128 होस्ट का सबनेट बनाया और उसके बाद हमने दो छोटे छोटे सबनेट्स बनाए 64 64 होस्ट के, यानी कि हमने इंटरनली किया क्या कि सबसे पहले तो एक सबनेट बनाया और उसके बाद जो बचा हुआ सबनेट था उसकी फिर से सबनेटिंग कर दी। इस वजह से हमें तीन सबनेट्स मिले और लास्ट जो दो सबनेट्स ऑब्टेन हुए थे उनकी साइज़ सेम थी। तो सबनेटिंग द सबनेट्स का मतलब है कि ये एक नेटवर्क इंजीनियर को अलाउ करता है कि किसी भी आईपी एड्रेस स्पेस को एक हायरार्किकल फॉर्म में सबनेट कर पाए, जिसमें जो सबनेट्स ऑब्टेन होते हैं वो डिफरेंट डिफरेंट साइज़ के हो सकते हैं। तो आइए अब बात करते हैं सबनेटिंग वर्सेस VLSM की, या फिर हम यूँ बोले तो सबनेटिंग का एक कॉमन नेम और होता है जिसे हम बोलते हैं FLSM, यानी कि फिक्स्ड लेंथ सबनेट मास्क। तो आइए सबसे पहले डिफरेंस की बात करते हैं साइज ऑफ द सबनेट के बिहाफ पर। FLSM में अभी तक हमने देखा कि हम जो भी सबनेट बनाते थे उनके अंदर सारे सबनेट्स की साइज़ कांस्टेंट रहती थी, यानी कि हमें एक रिक्वायरमेंट आई कि हमें मान लीजिए 64 बिट के 64 होस्ट के सबनेट्स बनाने हैं और उन सब के बिहाफ पे हम लोग सबनेटिंग करते थे और सारे सबनेट्स के अंदर 64 होस्ट ही अवेलेबल होते थे, जबकि रियल लाइफ में ऐसी रिक्वायरमेंट्स नहीं आती। और वहीं हम बात करें VLSM की तो इसके अंदर सबनेट जो है उसकी साइज़ वेरी कर सकती है, यानी कि एक पर्टिकुलर सबनेट में नंबर ऑफ होस्ट जो हैं वो अपने नेबर से वेरी कर सकते हैं।
अब हम बात करेंगे पॉइंट ऑफ डिफरेंस में वेस्टेज ऑफ आईपी एड्रेस की। तो ऐसा हम देख ही चुके हैं कि जो हाइपोथेटिकल रिक्वायरमेंट्स FLSM इम्पोज करता है वो कभी भी रियल लाइफ में आती नहीं है, और सबसे ज़्यादा वेस्टेज जो होता है वो FLSM के अंदर ही आईपी एड्रेसेस का होता है। VLSM बनाया ही इसीलिए गया है कि ये रियल लाइफ प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते हुए कम से कम वेस्टेज के अंदर सबनेटिंग की प्रॉब्लम को सॉल्व करे। और जो थर्ड और फाइनल पॉइंट ऑफ डिफरेंस है वो है प्रेफरेंस का, यानी कि FLSM mainly private IP addresses के अंदर यूज़ होता है और VLSM public IP addresses के अंदर। अब क्वेश्चन ये अराइज होता है कि क्या प्राइवेट आईपी एड्रेस और पब्लिक आईपी एड्रेस क्या होता है। तो सिंपल भाषा में अगर बात करें तो प्राइवेट आईपी एड्रेसेस वो आईपी एड्रेसेस होते हैं जो कि पब्लिक इंटरनेट पे राउटेबल नहीं होते, यानी कि हमारा राउटर फॉर एग्जांपल या एक्सेस पॉइंट से जब हम वाईफाई से कनेक्ट होते हैं तो वो जनरली हमें एक आईपी एड्रेस देता है 192.168.1. समथिंग। तो ये 192 वाला एड्रेस जो हमें असाइन होता है ये एक प्राइवेट आईपी एड्रेस है जो कि रिजर्व्ड है। हर क्लासेस के कुछ set of addresses private private IP addresses की रेंज में रिजर्व होते हैं और कुछ पब्लिक के लिए अवेलेबल होते हैं। तो 192 वाला एड्रेस जो हमने बात की वो एड्रेस प्राइवेट आईपी एड्रेस की रेंज में है और ये पब्लिक इंटरनेट पर राउटेबल नहीं है। इसका मतलब ये है कि अगर इस आईपी एड्रेस के बिहाफ पर हम इंटरनेट में कोई मैसेज ड्रॉप करें तो वो मैसेज कभी भी राउटेबल नहीं होगा। उसके लिए हमें एक पब्लिक आईपी एड्रेस ही चाहिए जो कि, और ये जो पब्लिक एड्रेस होता है वो हमारा राउटर आईएसपी से एक्वायर करता है और उस पब्लिक आईपी एड्रेस के बिहाफ पर ही हमारे इंटरनल जो डिवाइसेस होते हैं राउटर के पीछे वाली साइड में वो सब कम्युनिकेट करते हैं। तो जो FLSM है वो प्राइवेट आईपी एड्रेसेस के लिए यूज़ होता है और VLSM mainly public IP addresses के लिए यूज़ होता है। तो आज के लेक्चर में सिर्फ इतना ही, जिसमें हमने सिर्फ इंट्रोडक्शन देखा कि VLSM क्या होता है और FLSM से कैसे डिफर करता है। इस वीडियो के नेक्स्ट पार्ट में हम देखेंगे कि क्या प्रोसीजर है जिसके थ्रू हम VLSM एस्टेब्लिश कर सकते हैं और ऐसे सबनेट्स बना सकते हैं जिनकी सबनेट मास्क अलग-अलग होते हैं और नंबर ऑफ होस्ट की जो कैपेसिटी होती है वो भी अलग-अलग होती है। धन्यवाद। Thanks for watching guys. To watch more videos like this from GPC Jalore, please subscribe to our channel and hit the bell icon so that you never miss an update of our upcoming new videos.